Hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले स्पाइनल कॉर्ड में बेसिकली जो Ascending and Descending tracts होते हैं ना, उनके बारे में। इसके बारे में ओवरव्यू लेना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके बाद का जो टॉपिक है ना, वो उस पर ये मदद करेगा, ठीक है। तो हम लोगों का को क्या समझना है कि देखो, पहली बात तो आपको पता है कि एक स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो कुछ ऐसे लंबा सा होता है, राइट। अगर हम उसमें ऐसे इसको काट दें बीच से, ऊपर से देखें तो ये कुछ सर्कुलर दिखेगा, राइट। तो ये जो सर्कल दिख रहा है आपको, ये वो स्पाइनल कॉर्ड का वही सर्कल है। इसको हम लोग टीएस बोलते हैं, ट्रांसवर्स सेक्शन। तो ये हम लोग इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए कि जो स्पाइनल कॉर्ड है उससे बीच वाला होता है वो अपना ग्रे मैटर का बना होता है और बाहर वाला अपना वाइट मैटर का बना होता है। अब ये जो ग्रे मैटर है बेसिकली जो न्यूरॉन होता है ना, न्यूरॉन के ऊपर में जो ये सेल बॉडीज़ होती है, ऐसे ऐसे करके जो होती है, जो भी है, हाँ, तो न्यूरॉन के ऊपर में जो ये न्यूक्लियस होता है, मतलब सेल बॉडी होती है उसकी, वो ये ग्रे मैटर बनाता है। और ये जो वाइट मैटर है वो इसका ये एक्सोन वाला पार्ट बनाता है और उसमें ये माइलिन शीट की वजह से इसका वाइट अपीयरेंस आता है। इतना तो आपको पता होगा। तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, white matter and grey matter देखने को मिल रहा है। तो हमें इतना पता है कि यहाँ पे जो भी आएगा वो न्यूक्लियस आएगा, यहाँ पे जो भी आएगा वो हमारा नर्व फाइबर्स आएगा, एक्सन्स आए, एक्सॉन्स आएंगे। तो ये जो एक्सॉन्स होते हैं वो ट्रैक्स बनाते हैं मिल करके। जो एक्सॉन नर्व एक्सॉन्स का जो बंडल होता है उसको ट्रैक्स बोलते हैं, फेसिकुलस बोलते हैं। तो वो सब ये बनाते हैं, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब हम लोगों को इसके बारे में पढ़ना है कि मतलब कौन-कौन से ट्रैक्स होते हैं। तो हम लोग के दो ट्रैक ट्रैक्स होते हैं, Ascending और मोटर। तो Ascending tracts क्या होता है, सबसे पहले ये समझो कि कोई रिसेप्टर है, ठीक है। हमारा जैसे मान लो हाथ है, ठीक है, हाथ है, और यहाँ पे कोई रिसेप्टर, यहाँ पे कुछ हम लोगों को सेंस हुआ है, तो यहाँ से जो नर्व फाइबर्स इसको ब्रेन तक लेके जाएगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेंसरी नर्व फाइबर्स। तो जो सेंसरी नर्व फाइबर्स ये ऊपर चल रहा है ना, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं Ascending tracts, ठीक है। तो ये ब्रेन तक जाता है, कभी-कभी ब्रेन तक पहुंचता भी नहीं है, स्पाइनल कॉर्ड तक ही रह जाता है, मिड ब्रेन तक ही रह जाता है, या फिर ब्रेन में जाने से पहले थैलेमस में रिले करता है। तो जो भी है वो हम लोग पढ़ने वाले हैं, लेकिन ये इसको हम लोग Ascending tracts बोलते हैं, ये मुझे बेसिकली बताना था। जो Descending tracts होता है, जो हम लोग ब्रेन से जो सिग्नल वापस से इस हाथ के पास आएगी, जिसको मोटर ट्रैक्स बोलते हैं, जो वापस से जाएगा, इसको Descending या मोटर ट्रैक्स बोलते हैं। तो दो तरह के ट्रैक्स हो गए, ये समझ में आ गया। अब अगर हम इसको हटा दें, इस चीज़ को हटा दें, हाँ, अब देखो, तो हमने हमें Ascending tracts के बारे में पढ़ना है। तो बेसिकली यहाँ पे ये इसका बीच का ये अपना सेंट्रल कैनाल हो गया। अब देखो यहाँ पे दो, यहाँ पे दो फेसिकल्स है। फेसिकल्स मैंने बताया ट्रैक्स, फेसिकल्स, इसका मतलब नर्व फाइबर्स के बंडल्स। तो यहाँ पे ये पहला है फेसिकल्स, फेसिक्यूलस ग्रेसिलिस और एक है फेसिक्यूलस क्यूनिएटस। तो ये जो फेसिक्यूलस ग्रेसिलिस और फेसिक्यूलस क्यूनिएटस है, इसको जीसी से याद कर सकते हो।
क्योंकि इसका नाम हमको हमेशा हमेशा आएगा ही आएगा। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि सबसे पहले पोस्टीरियर साइड में सबसे पहला जो हमें दिखेगा वो अपना फेसिक्यूलस ग्रेसिलिस होगा और सेकंड वाला में जो दिखेगा वो अपना फेसिकुलस क्यूनिएटस होगा। इसका मतलब क्या है कि ये जो ग्रेसिलिस वाला है ना, वो लोअर लिम्ब से जो है सेंसेशंस वो ऊपर लेके जा रहा है, ठीक है। Ascending tracts है ना, तो सेंसेशंस ऊपर लेके जा रहा है, तो लोअर लिम्ब से लेके जा रहा है। और ये जो क्यूनिएटस है वो कहाँ से लेके जा रहा है, अपर लिम्ब से लेके जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद और कौन सा ट्रैक्स होता है, तो स्पाइनो सेरिबेलर tracts होते हैं। तो स्पाइनो सेरिबेलर का मतलब क्या होता है, नाम में ये ना, स्पाइनल कॉर्ड से सेरिबेलम तक पहुंचना, तो सेरिबेलम के पास जा रहा है स्पाइनल कॉर्ड से, तो ये पोस्टीरियर साइड है तो पोस्टीरियर, पोस्टीरियर स्पाइनो सेरेबेलर हो गया, और एंटीरियर साइड में ये एंटीरियर स्पाइनो सेरेबेलर हो गया। तो दो तरह के स्पाइनो सेरेबेलर tracts भी देखने को मिलते हैं Ascending में। उसके बाद है, बाद में आता है स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक्ट। इसका मतलब क्या है, थैलेमस। तो वो कॉर्टेक्स में पहुंचने से पहले उसको थैलेमस में रिले करना पड़ेगा, ठीक है। जो भी फाइबर्स आएंगे पहले थैलेमस में पहुंचेंगे, फिर थैलेमस से कॉर्टेक्स में जाएंगे, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड से थैलेमस में जा रहा है, इसलिए स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक्ट। और ये भी कितने होंगे, लेटरल हो गया यहाँ पे और एक हो गया यहाँ पे एंटीरियर, ठीक है। तो एंटीरियर एंड लेटरल दो तरह के होंगे। तो यहाँ पे ये लेटरल साइड है, ये थोड़ा सा एंटीरियर साइड है। तो ये तो दो तरह के क्या हो गए, स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक्ट हो गए। ये सब मैं हटा दूँ। उसके बाद अब हम लोग को पढ़ना है क्या, एक होता है स्पाइनो ओलिवरी ट्रैक्ट। तो ये जो यहाँ पे ये ओलिवरी न्यूक्लियस पे जाएगा, ठीक है। तो ये ओलिवरी न्यूक्लियस क्या चीज़ है, ये हम लोग अभी पूरा टीएस पढ़ेंगे ना, उसमें आ जाएगा। तो ये अभी बस इतना समझ लो, स्पाइनल कॉर्ड से ओलिवरी न्यूक्लियस पे जा रहा है, इसलिए इसको बोल दिए स्पाइनो ओलिवरी ट्रैक्ट। तो ये सब का नाम आपको याद रखना पड़ेगा। उसके एक और ये सब अपना Ascending tracts था जो मैंने अभी बताया। अब हम लोग इसके Descending tracts पे आते हैं। तो Descending tracts में कौन कौन से ट्रैक्स आते हैं, सबसे पहला आता है कॉर्टिको स्पाइनल, ठीक है। तो कॉर्टेक्स से मतलब ब्रेन का जो कॉर्टेक्स एरिया है उससे वो स्पाइनल कॉर्ड में वाप-, जा रहा है वापस, ठीक है। तो ये वापस आ रहा है ना मोटर, मोटर फाइबर से, जिसको हम लोग बोल दिए क्या, एंटीरियर कॉर्टिको स्पाइनल tracts, ठीक है। तो ये भी दो, दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं लेटरल और एक होता है एंटीरियर। अब ये क्रॉस्ड अनक्रॉस्ड का मतलब क्या है, ये हम लोग जब टीएस ऑफ मेडुला पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग बता देंगे कि क्रॉस्ड अनक्रॉस्ड का मतलब क्या है, पिरामिडल का मतलब क्या है। लेकिन अभी इतना समझो कि कॉर्टेक्स से स्पाइनल में आ रहा है, तो इसलिए हम लोग यहाँ इसको बोले लेटरल और इसको लेटरल बोले, और इसको यहाँ पे हो गया ये एंटीरियर। तो एंटीरियर यहाँ दिख रहा है और लेटरल कुछ यहाँ दिख रहा है, ठीक है। उसका एक रूब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट होता है, तो ये रेड न्यूक्लियस होती है, तो वो रेड न्यूक्लियस से वो स्पाइनल कॉर्ड में आ रहा होता है, तो उसको रूब्रो स्पाइनल बोले। एक रेटिकुलो स्पाइनल होता है जो रेटिकुलर फॉर्मेशन से स्पाइनल कॉर्ड में आ रहा होता है, तो उसको हम लोग बोले ये भी दो तरह के होता है, लेटरल और मीडियल, ठीक है। तो यहाँ पे ये मीडियल हो गया, यहाँ पे ये लेटरल हो गया। एक होता है ओलिवो स्पाइनल जो कि ओलिवरी न्यूक्लियस स्पाइनल में आता है, यहाँ पे स्पाइनो ओलिवरी था, यहाँ पे ओलिवो स्पाइनल हो गया, ठीक है। और एक होता है वेस्टिबुलो स्पाइनल। तो इतने सारे, एक होता है टेक्टो स्पाइनल जो टेक्टम से आता है। तो इतना सारा जो ट्रैक्स है इसका नाम आपको याद रखना है, लोकेशंस आपको याद रखना है, ठीक है। बेसिकली एक और फ्लो चार्ट है जो कि वो तो मुझे सही लगा इसके लिए। देखो यहाँ पे Ascending tracts के बारे में बात करें तो पता है कि स्पाइनोथैलेमिक कहाँ जाता है, थैलेमस में जाता है। स्पाइनोटेक्टल टेक्टम में जाएगा।
और स्पाइनो सेरेबेलर एंटीरियर हो या पोस्टीरियर हो, वो ऑब्वियसली सेरेबेलर में चला जाएगा, सेरेबेलम में चला जाएगा। और Descending tracts का बात करें तो Descending tracts में ये सेरेब्रल सेरेब्रल कॉर्टेक्स है, मतलब कि सेरेब्रम से वापस स्पाइनल कॉर्ड में आएगा तो कॉर्टिको स्पाइनल बोलेंगे, अगर टेक्टम से आ रहा है तो टेक्टो स्पाइनल बोलेंगे, रेड न्यूक्लियस से आ रहा है तो रूब्रो स्पाइनल बोलेंगे। तो इस टाइप से बहुत सारे नाम हैं जो कि आपको धीरे धीरे याद हो जाएंगे। अभी तो बस एक ओरिएंटेशन था, बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.